हेलो दोस्तों, welcome back to another video. Realme ने Realme के काफी सारे स्मार्टफोन्स में जो UI 3.0 का ट्रायल अपडेट है वो प्रोवाइड करवा दिया है, लेकिन अगर देखा जाए तो Realme के बहुत सारे यूजर्स को जो अपडेट है UI 3.0 का वो नहीं मिला है। और मुझे आप सभी यूजर्स का डेली कमेंट आता है, हम सभी को UI 3.0 का जो स्टेबल अपडेट है वो ऑफिशियली कब मिलेगा। वेल, आज इसी के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों आप लोग ना हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। हमें दोस्तों जल्द से जल्द 20 के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करना है, जिसके लिए भैया आपके सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा देना। Realme GT Master Edition, Realme GT Neo 2, X Max 5G and 8 Pro device, इसी के साथ 7 Pro, Realme 8 and X50 Pro 5G, इन सब डिवाइसेस में जो UI 3.0 का अर्ली एक्सेस अपडेट है वो मिल चुका है। लेकिन दोस्तों Realme GT device में UI 3.0 का जो अर्ली एक्सेस अपडेट है वो मिल चुका है, और इसी के साथ जो UI 3.0 का Open Beta Update है वो भी सक्सेसफुली मिल चुका है एग्जैक्टली 2021 12/10 को। Open Beta Update का मतलब दोस्तों इसमें ना कोई लिमिट्स नहीं होती है और अनलिमिटेड सीटेज होती है। एंड यहां पर ना दोस्तों हर यूजर इस एप्लीकेशन में फॉर्म को सबमिट करके सक्सेसफुली इस अपडेट को इंस्टॉल कर सकता है। और ट्रायल वर्जन के कंपैरिजन में इस अपडेट में जो बग्स है ना वो भी थोड़ा कम होता है। Realme GT device में जो UI 3.0 का स्टेबल अपडेट है वो भी ऑफिशियली मिल चुका है, जहां पर दोस्तों हम देख सकते हैं बिल्ड नंबर के सामने ऑफिशियल वर्जन लिखा है, जिसका मतलब दोस्तों ये एक स्टेबल अपडेट है। और इसी के साथ हम बिल्ड नंबर देख लेते हैं R M X double two zero two underscore eleven underscore C dot zero five, जो कि GT device का मॉडल नंबर है। वेल, मुझे लगता है दोस्तों जिस टाइमलाइन के अकॉर्डिंग Realme GT device में UI 3.0 का जो Open Beta Update है एंड जो स्टेबल अपडेट है वो प्रोवाइड किया है, उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों Realme के अदर स्मार्टफोन्स में भी जो अपडेट्स है ना UI 3.0 का open beta and stable update वो दोस्तों प्रोवाइड किया जाएगा। और हमने दोस्तों Realme के सपोर्ट टीम से बात की है और वहां से दोस्तों हमें रिलीज डेट के रिगार्डिंग थोड़ा बहुत ऑफिशियल इंफॉर्मेशन मिला है। वेल, सब कुछ मिला जुला के जो एग्जैक्ट रिलीज डेट्स है ना फॉर इन सब डिवाइसेस के लिए वो मैं आपको बता देता हूं। Realme GT Neo 2 device में UI 3.0 का जो Open Beta Update है वो दोस्तों हमें 10 से लेकर 14 फरवरी 2022 के बीच बीच में देखने को मिलेगा।
और जो स्टेबल अपडेट है वो 24 से लेकर 27 फरवरी 2022 के अंदर हमें देखने को मिल जाएगा। और Realme GT Master Edition device में थोड़ा बहुत मुझे कंफ्यूजन है because दोस्तों UI 3.0 के सेकंड रोड मैप के अंदर जनवरी 2022 में ना इस डिवाइस का जो नाम है वो मेंशन है। अब दोस्तों पता नहीं यार जनवरी के एंड तक इस डिवाइस में स्टेबल अपडेट मिलेगा या फिर Open Beta अपडेट मिलेगा, उसके रिगार्डिंग मुझे थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है। लेकिन मेरे इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग Open Beta अपडेट 10 से लेकर 15 फरवरी 2022 के बीच बीच में हमें देखने को मिल जाएगा। एंड जो स्टेबल अपडेट है वो 25 से लेकर 28 फरवरी 2022 के बीच बीच में हमें देखने को मिलने वाला है। बात करें दोस्तों Realme X50 Pro 5G devices के बारे में तो Open Beta update UI 3.0 का 15 से लेकर 20 मार्च 2022 के अंदर हमें देखने को मिलने वाला है। और जो स्टेबल अपडेट है वो 25 से लेकर 31 मार्च 2022 के बीच बीच में हमें देखने को डेफिनेटली मिल जाएगा। Realme 8 and 7 Pro device में UI 3.0 का Open Beta अपडेट 10 से लेकर 13 मार्च 2022 के अंदर हमें देखने को मिलेगा। वेल जो स्टेबल अपडेट है वो 25 से लेकर 31 मार्च 2022 के अंदर हमें देखने को मिल जाएगा डेफिनेटली। और Realme 8 Pro and X7 Max 5G devices के बारे में बात करें तो UI 3.0 का जो Open Beta अपडेट है वो हमें प्रोवाइड किया जाएगा 15 से लेकर 20 फरवरी 2022 के अंदर। एंड जो स्टेबल अपडेट है ना वो 25 से लेकर 28 फरवरी 2022 के टाइमलाइन के अंदर देखने को मिलने वाला है। दोस्तों ये थे मेरे अकॉर्डिंग रिलीज डेट्स और इनमें से किसी भी डिवाइस में अगर अपडेट मिलना चालू होता है तो सबसे पहले मैं आपको ज़रूर से बता दूंगा। फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। उम्मीद है आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। जाते जाते एक लाइक जरूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good day, take care, always be a smile.